हलो फ्रेंड्स में रियांस चोयल आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल रियांस चोयल में और आज हम बात करने वाले हैं काफी अभी जो रिलीज हुआ भूट पार्ट वन दा हॉंटेट शिप के बारे में हां तो दोस्तों विक्की कोसर स्टार मुवी पार्ट वन के सुनने में है कि इसके तीन पार्ट रिलीज होने वाले हैं उसका पहला पार्ट है पार्ट वन बूट दा हॉंटेट शिप यह है एक अनो की कहानी भी है सार ने सोसल मीडिय आकॉंट पर ट्रेलर रिलीज कर दिया है और हम आप सभी को बता दें कि यह है मुवी जो है 21 फरवरी 2020 को रिलीज हो रही है अपने आसपास के सिनेमा गरो में हाँ तो दोस्तों ये मुवी जो है 21 फरवरी 2020 को रिलीज हो रही है आपके असवास में और इसमें जो है विक्की कोसल जो है सर्विंग ओफिसर का किरदान निबा रहे है हम अब आते हैं स्टोरी पर यह प्रिचर की स्टोरी इस परकार है कि यह जो मुवी है यह कानी एक ऐसे जहाज की है जोग की खराब मुसम की वज़े से गलती से जुहू बीच पर आ जाता है और उसमें एक खास बात यह होती है कि उस सिप में एक भी परसन नहीं होता एक भी को सर्विंग ओफिसर जो विकी को से लेए वो इसके सर्विंग करते हैं और परताल में पता सबता है कि यह जो शिप है वो होंटेड है और इसके इस मुवी के अंदर जो विकी को से लेए वो सर्विंग ओफिसर प्रतिवी का किरदान निबा रहे हैं जब वे इस जब वे इस परताल करने जाते हैं और वहाँ पर काफी आजीब सी गटनाई होती है और वहाँ पर कुछ डाराओना सा दिखता है उनको और यह मूवी जो है काफी हॉंटेड है आप सभी कितना एसाइट है हॉंटेड मूवी देखने के लिए आप हमें कमेट बोक्स में कमेट करके पेडनेकर और आशुतो दोस्टो इस मूवी के अंदर भूम मी पैडनेकर और आशुतो राणा काफी अच्छा करदार निभा रहे हैं और ये जो मूवी है भानुपरताव सिंग के निर्देश में बनी हुई मूवी है और काफी अच्छी ये मूवी है और इसके पार्ट वन के बाद में पार्ट टू और पार्ट थ्री भी आने वाले है तो आप सब भी कितना एक्साटेट है मुवी को देखने के लिए हमें कमेंट खड़ करके बताय है आप सभी को मारा हमारा वीडियो कैसा लागा हमें वीडियो को लाइक और शेयर जरूर झाल झाल